Welcome to my channel. और आज हम Question Paper 2017 के न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे। अब जैसे नेक्स्ट न्यूमेरिकल हमारे पास, तो इसको सोल्व कर लेते हैं। तो जैसे इसको इंटीग्रेट करना हमने, तो लिख लो इसको कुछ इस तरीके से। अब बस इसके बाद बेसिक अप्लाई करना आपने, ठीक है ना, किस तरीके से। अब देखो, अभी ये न्यूमेरिकल में डायरेक्ट फॉर्म नज़र आनी चाहिए। इंटीग्रेशन आसान उसी को लगेगा जिसको फंक्शन नज़र आता हो, ठीक है ना। एफ एक्स में करना क्या आपने, मेन तो है ये। देखो अब इस चीज़ का मतलब देखो, जिसको सबसे पहले यहाँ पर ये दिखा वर्ड एक्स स्क्वायर, ठीक है, तभी समझ जाओ टू एक्स होना चाहिए है, फ़ायदा उठा लो। इस बात का मतलब पता है क्या है, एक काम की बात बताई थी, इंटीग्रेशन में सबसे आसान चीज़ और सबसे बड़ी चीज़ दोनों ही बातें इसमें, ठीक है ना। और वो कौन सी है, सब्सटीट्यूशन मेथड, वो वाले की कौन किसका डिफ्रेंसिएशन है, बात खत्म। तो आपको ये बात नज़र आनी चाहिए, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स होता है, बात खत्म है, आसान। एक तो ये नज़रिया मतलब इस न्यूमेरिकल को सोल्व करने का, अगर आपको एक्स स्क्वायर नज़र आता हो तो तब की है ये बात, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से, चलो आपको तरीके बता देते हैं न्यूमेरिकल में। तो एक तो तरीका ये, इस तरीके में भी काम की बात है, पता है क्या मतलब, एक केस तो ये पुट करना और एक इसी में लेट करना, अंतर इन दो चीज़ों में, एक तो पुट करके चलना और एक लेट करके चलना, दोनों चीज़ों में अंतर होता है, ठीक है, इंटीग्रेशन में। अब इसके बाद एक तो तरीका ये होगा कि आप एक्स स्क्वायर को पुट कर दो, डिफ्रेंसिएशन करो और फिर उसके बाद इंटीग्रेशन को सोल्व कर लो। एक तो आसान ये तरीका, एक ये लेट वाली बात, क्योंकि देखो आप थोड़ा सा सोचो, आप ये सारी बात भूल जाओ कि ये बात नहीं दिखी, कोई बात नहीं कि मतलब एक्स स्क्वायर का टू एक्स डिफ्रेंसिएशन था, हो सकता है ये बात आपके दिमाग में ना आई उस टाइम, ठीक है। अब तो फिर क्या हो सकता है, देखो इंटीग्रेशन में सिंपली बताता आपको, तंग कौन करेगा, नीचे वाला डेनोमिनेटर तंग करेगा। तो यहीं पर सोचो, अगर हम सिंपली मल्टीप्लाई करते क्या होगा, देखो यहाँ पर एक्स स्क्वायर, यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर, मतलब एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर आएगा। सिंपली कहने का मतलब ये वाली चीज़ है। तो जैसे फॉर्मूला जो भी A square plus B square plus two A B, मतलब ए का स्क्वायर, मतलब इसका होल स्क्वायर होगा, एक स्क्वायर पहले से और एक और करोगे एक्स की पावर फोर हो जाएगी, समझने के हिसाब से, सही है। और इनटू में एक्स स्क्वायर की, मतलब यहाँ पर कहने का मतलब है एक टर्म आपको इस तरीके की नज़र जरूर आएगी अगर किसी ने डायरेक्ट मल्टीप्लाई की तो, सही है। अब यहीं पर आप ये बात मान के चलो एक्स की पावर एट, ठीक है ना। काम की बात पता है क्या, इंटीग्रेशन में जितने भी फॉर्मूले होते हैं, मतलब कोई भी वर्किंग रूल भी कह सकते हो आप, रूल के हिसाब से, ठीक है ना, मतलब टाइप के हिसाब से बात कर सकते हो। मेन बात क्या है, इंटीग्रेशन मैक्सिमम बाई क्वाड्रेटिक तक होता है, मतलब किसी वर्किंग रूल के हिसाब से चलना चाहते हो तो।
इस चीज में ये बात हटा देना कौन किसका डिफ्रेंसिएशन है, ठीक है। ये टाइप के हिसाब से चल रहे हैं। बाई क्वाड्रेटिक का मतलब होता है पावर दो, और बाई का मतलब बाई का जैसे बाई वर्ड है उसका मतलब ये होता है दो, दो पावर पहले थी और दो और करोगे तो मतलब एक्स की पावर फोर, मतलब ये टाइप एक्स की पावर फोर वाली भी होती है प्लस टू क्लास में। मेन बात है ये, मतलब एक्स की पावर फोर, लेकिन हम यहाँ पर सिंपली मल्टीप्लाई कर दे तो हमारे पास रिजल्ट आएगा एक्स की पावर एट। अंतर किस चीज़ का है, पावर डबल है। ये डबल वाली बात तो समझ में आ रही होगी ना आपको। ये एक्चुअल में डबल का मतलब इस तरीके से पावर में डबल है, ये डबल आप यहाँ पर मत कर देना, अंतर इस चीज़ में, ठीक है। तो इस तरीके मतलब एक्स की पावर एट तंग करेगी अगर मतलब आप इस हिसाब से चलना चाहते हो तो, तब की बात है, ठीक है। तो फिर क्या करोगे, ये कह दो कि प्लस टू क्लास में इंटीग्रेशन में मैक्सिमम एक्स की पावर फोर तक होता है इंटीग्रेशन, बात करता है मतलब बाई क्वाड्रेटिक का। तो मतलब एक्स की पावर एट तंग कर रही है तो थोड़ा सोचो ये एक्स की पावर फोर तक कैसे आएगा। हर चीज़ का ऑफ कर दो, हर पावर का ऑफ कर दो, समझ गए। तो एक्स की पावर फोर की जगह कहने का मतलब है हमारे पास कहीं ना कहीं से एक्स की पावर टू आ जाए, समझने के हिसाब से ये है काम की बात। फिर समझ जाओ आप एक्स स्क्वायर को, ये लेट वाली यहाँ से बात निकल के आ जाएगी कि एक्स स्क्वायर को आप सिंपली पुट कर दो, सही है, वहाँ से आप इंटीग्रेशन सोल्व कर सकते हो, सही है। तो इस तरीके से, और आप यहाँ पर डायरेक्ट कोई भी वर्किंग रूल नहीं अप्लाई कर सकते, मतलब या तो आप पुट करके नहीं चले या फिर लेट, फिर न्यूमेरिकल सोल्व नहीं होगा। इस बात का ये मतलब है। देखो यहाँ पर कोई अगर पार्शियल फ्रैक्शन अप्लाई करना चाहिए, ठीक है, पार्शियल फ्रैक्शन आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा सोचो कौन सी चीज़ तंग करेगी, तंग तो फिर भी नहीं करेगी, क्यों? देखो ये क्या है, सिंपली ये जो एक्स स्क्वायर प्लस वन है ये फैक्टर है, ये कैसा है, ये क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक कैसे पता चला, मैक्सिमम पावर है दो, और ये सिंपल क्वाड्रेटिक भी नहीं है, एक्चुअल में प्योर क्वाड्रेटिक है। देखो हर बात बताई थी, क्वाड्रेटिक की इक्वेशन कहना चाहते हो तो इक्वेट कर देना जीरो के साथ, या फिर सिंपली को क्वाड्रेटिक, ठीक है। मैक्सिमम पावर दो और साथ में एक पावर कम, मतलब ये बीच वाली टर्म, ये तो है सिंपल क्वाड्रेटिक। और प्योर क्वाड्रेटिक कौन सी होती है, बीच वाली टर्म हट जाए, है ना, यहाँ पर गायब, सही है। तो ये प्योर क्वाड्रेटिक, ये भी प्योर क्वाड्रेटिक है। और क्वाड्रेटिक को एक्चुअल में आप यहाँ पर पुट करके चल, मतलब पार्शियल फ्रैक्शन अप्लाई करना चाहो तो कर सकते हो। इस चीज़ का मतलब जैसे कुछ इस तरीके से कि सिंपली जैसे आप लेट कर लो इस सारे को ही, पूरे फंक्शन को, फंक्शन तो पता होता है आपको इंटीग्रेशन के सिंबल से अलग और dx से अलग एफ एक्स नाम होता है, तो इस पूरे को आप अगर चाहो तो कोई इस तरीके से भी पुट कर सकता है, ठीक है ना, मतलब किसी को ये डायरेक्ट ये बात नजर ना आए तो डायरेक्ट पार्शियल फ्रैक्शन अप्लाई हो सकता है। किस तरीके से, सिंपली बताया था आपको क्या करना था। देखो पहला फैक्टर है क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक तो ये पावर दो वाली चीज आ रही है आपको समझ में, सही है। तो क्वाड्रेटिक की वजह से एक शॉर्टकट बताया था, क्वाड्रेटिक से एक कम मतलब लीनियर, और लीनियर किस तरीके का होता है, मैथ्स में लीनियर होता है कुछ इस तरीके का, ए इंटू एक्स, ठीक है। ये एक्स ही क्यों यूज हुआ है, न्यूमेरिकल एक्स के हिसाब से, इस वजह से। क्वाड्रेटिक के एक कम, एक कम का मतलब पावर एक कम, तो लीनियर की बात हो जाएगी इस तरीके से। और इसके डिवाइड में ये फैक्टर पुट कर दो आप इस तरीके से, सही है। और फिर इसके बाद बताता पावर तक जाएंगे, यहाँ पर पावर वन है इसलिए आगे स्टेप नहीं होगा, तो इस तरीके से, सही है। तो इस तरीके से, लेकिन ये लीनियर ऑफ है, लीनियर अब होगा, मतलब कांस्टेंट टर्म आ सकती है, सिंपल सी बात है, कांस्टेंट साथ में हो सकता है। तो इस तरीके से फिर बीच में प्लस का साइन इस तरीके से, फिर इस ये दूसरा भी क्वाड्रेटिक है तो क्वाड्रेटिक के लिए सबसे पहले वन पावर के लिए यूज करोगे आप इस तरीके से, और क्वाड्रेटिक से एक कम लीनियर ए और बी यूज हो चुके हैं तो नए आप यूज कर सकते हो सी एक्स प्लस डी। फिर इसके बाद वो चीज़ अप्लाई कर देना, कौन सी, कि पावर तक जाएंगे, पावर का मतलब यहाँ पर पावर वन है तो पावर टू तक जाना, इस तरीके सारी बातें आपको बताई थी। और ये लीनियर वाली चीज़ तो यहाँ पर भी ये आ जाएगा ई एक्स प्लस एफ, चाहो तो इस तरीके से सोल्व कर सकते हो, सही है। तो बस, और इसके बाद कंपेयर करना है आपको, ठीक है ना। और ये इतने कांस्टेंटों की मतलब इतने वेरिएबलों की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी। कितने वेरिएबल आए, छः, A B C D E F, ठीक है। तो मतलब सिंपल सी बात आपको समझ में आ रही है, न्यूमेरिकल कैलकुलेशन मुश्किल होगी और कुछ नहीं, सोल्व इससे भी होगा, ठीक है। हाँ चाहो तो आप डायरेक्ट पार्शियल फ्रैक्शन चाहो तो यूज कर सकते हो। ये बात क्यों है अब थोड़ा सा ये बताओ आप, पार्शियल फ्रैक्शन यूज हो सकता है प्लस टू क्लास में। देखो हर चीज़ में एक्चुअल में तो इंटीग्रेशन में थोड़ी ना कंडीशन होती है, लेकिन प्लस टू क्लास में आ जाती है वो कंडीशन। इस बात का मतलब पार्शियल फ्रैक्शन में याद हो आपको तो मैक्सिमम क्वाड्रेटिक तक ही यूज होते हैं। क्वाड्रेटिक का मतलब पावर दो, कभी आपको पार्शियल फ्रैक्शन के न्यूमेरिकल में पावर तीन मतलब दो से ज़्यादा थ्री फोर फाइव वो आप समझ सकते हो, मतलब क्यूबिक बाई क्वाड्रेटिक इस तरीके से वो कभी भी नहीं आएंगे। ये बात इंटीग्रेशन में नहीं होती, ये बात प्लस टू क्लास में है, वैलिड है, मतलब कंडीशन अप्लाई है, ठीक है ना। तो इन चीज़ों का फ़ायदा उठा लिया करो, सिंपल सी बात है। तो इसलिए आप चाहो तो डायरेक्ट पार्शियल फ्रैक्शन यूज कर सकते हो, कैलकुलेशन लेंथी होगी, या फिर आप डायरेक्ट ही जिसको ये एक्स स्क्वायर और टू एक्स नज़र आ रहे हैं, अच्छी बात है, बात खत्म। बताओ इसमें क्या है। हो सकता है न्यूमेरिकल में कभी ये टू ना हो तो कह दो टू हम लेकर के आएंगे, इस तरीके से डिपेंड करता है न्यूमेरिकल किस तरीके का। मेन है सबसे आसान तरीका तो एक ही है इंटीग्रेशन का कि कौन किसका डिफरेंशिएशन है। एक्स स्क्वायर दिखा तभी कह दो टू एक्स होना चाहिए, कहीं से लेकर के आओ, पहले दिया हुआ है, न्यूमेरिकल आसान है इस वजह से, तो बस कैलकुलेट कर लो, सही है। तो इस तरीके से चलो इसकी कैलकुलेशन और कर लेते हैं। तो जैसे कुछ इस तरीके से, जैसे ठीक है ना, सबसे पहले आप इस तरीके से लिख लेना, फिर इसके बाद चाहो तो देखो अंतर है पुट और लेट करने में, ठीक है। तो चलो पुट करके चल पड़ते हैं, तो पुट कर देना आप सिंपली किसको, एक्स स्क्वायर को, ठीक है ना। कोई नया फंक्शन आपके ऊपर है, नॉर्मली हम प्लस टू क्लास में जेड या फिर टी पुट करते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है किसी को और वर्ड अच्छे लगते हैं वो यूज कर देना, ठीक है ना। तो इस तरीके से अगला स्टेप क्या होता है, differentiation with respect to x, मतलब फंक्शन सबसे पहले किस में है, ठीक है ना, एक्स में है, तो इस वजह से। तो बस इसके बाद एक्स स्क्वायर का हो जाएगा डिफरेंशिएशन पावर रूल से, पावर आगे पावर में से कम वो वाली चीज़ें, सही है। फिर जेड का, जेड का क्या होगा with respect to x, d z by d x, और डिवाइड वाला डी एक्स यहाँ पर, तो इस तरीके से, सही है। अब इसके बाद इंटीग्रेशन बदल जाएगा, तो कर लो चेंज किस तरीके से, ठीक है ना, two x into d x ऊपर है तो उसकी जगह हम लिख सकते हैं डी जेड, इस तरीके से। नीचे क्या आ जाएगा, जैसे हमारे पास एक्स स्क्वायर को हमने पुट किया जेड, तो कितना हो जाएगा, जेड प्लस वन हो जाएगा, फिर इसके बाद जेड प्लस टू का होल स्क्वायर, तो इस तरीके से, सही है। बस इसके बाद कैलकुलेशन है। अब ये फिर आपके ऊपर डिपेंड करता है किस तरीके से चाहो पार्शियल फ्रैक्शन यूज कर सकते हो, सिंपल सी बात है, सही है। तो अब जैसे मतलब पुट मतलब आप वही है, यहाँ पर पार्शियल फ्रैक्शन यूज करना चाहते हो तब भी ठीक है, मतलब हर बार इंटीग्रेशन में तो एक बात हमेशा ही आप याद रख लो, ठीक है ना, न्यूमेरिकल बिल्कुल आसान होंगे, मतलब एक कोई भी न्यूमेरिकल हो कहीं पर भी कितने भी स्टेप यूज करना चाहते हो, ठीक है ना, कोई भी यूज कर देना, जो भी चीज़ दिमाग में यूज करो बात खत्म, ठीक है ना। एक ही न्यूमेरिकल के बहुत सारे आंसर होते हैं इंटीग्रेशन में, सिंपल सी बात है। तो बस इसको यूज कर लो आप, यहाँ पर जो तरीका समझ में आ रहा है वो कर दो, मल्टीप्लाई करके चलना चाहते हो उसके हिसाब से सोल्व कर सकते हो, आपके ऊपर है। चलो यहाँ पर पार्शियल फ्रैक्शन अप्लाई कर लेते हैं तो क्या होता है उसमें, लेट कर लो आप, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो इस पूरे फंक्शन को तो यहाँ पर ये इस तरीके का है, डी जेड से और इंटीग्रेशन के सिंपल से अलग वो है हमारे पास, तो इस तरीके से, सही है। अब इसके बाद किस तरीके से हो जाएगा, वही यहाँ पर सबसे पहला फैक्टर लीनियर, कैसे पता चला, पावर वन है, ठीक है ना। तो लीनियर से कम, वही ट्रिक है, लीनियर से कम कांस्टेंट होता है, तो कांस्टेंट के लिए सिंपली ये मान लो आप, नीचे पहले वाला लीनियर इस तरीके, फिर बीच में प्लस का साइन, फिर दूसरा, दूसरा क्या लीनियर है, यहाँ से पता चला, ठीक है। तो लीनियर के लिए फिर से एक कम मतलब कांस्टेंट, तो z प्लस टू हो जाएगा। फिर बता था पावर तक जाएंगे, यहाँ पर पावर वन है, अगली बार पावर टू तक जाना, तो टू तक जाना सेम, ऊपर यहाँ वही है तो लीनियर ही, तो लीनियर से एक कम कांस्टेंट होता है, तो नीचे पावर तक चले जाओ आप। सिंपल सी छोटी छोटी बातें हैं, हर बात डिस्कस हो चुकी है, केवल कैलकुलेशन। तो इस तरीके से अब इसके बाद एलसीएम लो, कैलकुलेट करो, सिंपल सी बात है, सही है। तो इस तरीके से कितना हो जाएगा, अब जैसे लेफ्ट हैंड साइड में वन, मतलब एक्चुअल में यहाँ पर ये तीनों मतलब फैक्टर की आप एलसीएम लेके चलते हो, फिर दोनों साइड कैंसिल हो गया, फिर डायरेक्ट भी लिख सकते हो, बस समझना होता है आपने, ठीक है। तो यहाँ पर एक एलसीएम ये आएगा, ये वाला फैक्टर, और एक ये आ जाएगा, ये तो इसी का हिस्सा है देखा जाए, ठीक है ना। तो मतलब फिर यहाँ पर इसे जो टोटल एलसीएम आएगा इस तरीके का आएगा आपके पास, उसमें से ये वाला कैंसिल हो जाएगा, फिर उसके बाद ये बचेगा। तो मतलब कहने का मतलब ए की मल्टीप्लाई इस फैक्टर के साथ कर दो आप, सही है। तो z प्लस टू का होल स्क्वायर भी साथ में, दोनों चीज़ें साथ में यूज कर लें, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, वो वाली बात है, ठीक है ना। तो कैलकुलेशन सिंपली, तो जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, calculation है, तो फोर जेड हो जाएगा। फिर आप ए के साथ मल्टीप्लाई करते हो उस चीज़ की, तो इस तरीके से, सही है। फिर इसी तरीके से फिर यहाँ पर तो यहाँ से समझ जाओ z प्लस वन की मल्टीप्लाई होगी और फिर z प्लस टू की एक बार, ठीक है ना। तो मतलब z plus one into z plus two आएगा और उसकी मल्टीप्लाई आपने b के साथ करनी है। कहने का मतलब है कुछ इस तरीके से z plus one into z plus two, ठीक है, प्लस का साइन, फिर c की मल्टीप्लाई किसके साथ होगी, ये फैक्टर डायरेक्ट कैंसिल होगा तो उसकी z प्लस वन के साथ होगी, और वो आप इस तरीके से लिख सकते हो, c की मल्टीप्लाई इसके साथ करोगे तो कैलकुलेशन है, ठीक है ना। तो इस तरीके फिर उसके बाद आप कंपेयर कर सकते हो, यहाँ पर चाहो तो डायरेक्ट कैलकुलेशन लिख भी सकते हो, ठीक है ना। कितना जाएगा, जेड स्क्वायर हो जाएगा, फिर एक बार टू इंटू वन हो जाएगा और टू की बी के साथ, और एक बार टू जेड और प्लस का जेड मतलब थ्री जेड और थ्री जेड की बी के साथ, इस तरीके से हो जाएगी कैलकुलेशन टोटली। फिर कंपेयर कर दो, आप लिखना चाहो तो इस बात को लिख देना बाई कंपेयरिंग, ठीक है ना। तो इस तरीके से तो कितना हो जाएगा, बस यहाँ पर सबसे पहले आप मैक्सिमम पावर वेरिएबल है z, तो z की मैक्सिमम पावर है दो, ठीक है। तो उसके कोफिशिएंट क्या क्या है, इसका a है, यहाँ से यहाँ से b है, ठीक है ना। तो a प्लस बी हो जाएगा। और लेफ्ट हैंड साइड में कितना है, जेड स्क्वायर का तो कोफिशिएंट थोड़ी ना है, समझने के हिसाब से आप इस तरीके से लिख सकते हो, तो जीरो है, ठीक है, इस तरीके से। फिर उसके बाद एक पावर कम, तो मतलब ये वाली चीज़ है, तो एक बार तो है फोर ए ठीक है ना, इस तरीके से। फिर इसके बाद यहाँ पर है तो थ्री बी है, इस तरीके से, फिर थ्री बी है जैसे, फिर उसके बाद एक पावर कम यहाँ पर भी केवल सी है, और लेफ्ट हैंड साइड में उसका कोफिशिएंट आप सिंपली इस बात को भी चाहो तो इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है, तो वो जीरो है। इसी तरीके से एक फैक्टर आ जाएगा कांस्टेंट टर्म, तो कांस्टेंट जैसे कितना है, एक तो फोर ए कांस्टेंट यहाँ पर जेड से अलग, तो मतलब फोर ए है इस तरीके से, बीच में प्लस का साइन, ठीक है ना, फिर टू बी है और फिर सी है, टू बी है, सी है, और लेफ्ट हैंड साइड में कांस्टेंट वन है, जीरो नहीं है, वन है। बस इसके बाद कैलकुलेशन होगी, सही है। तो इस तरीके से मतलब अब तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, सोल्व हो जाएंगे, ठीक है ना। किसी भी तरीके से आप यूज कर सकते हो, जैसे फोर ए प्लस बी की, मतलब कहीं से भी जो भी मेथड जानते हो, एलिमिनेशन मेथड, मतलब जिस भी तरीके से सोल्व कर सकते हो सोल्व कर लो इनको, ठीक है ना। तो कुछ इस तरीके जैसे यहाँ पर फोर ए है, फोर ए है, ठीक है, तो ये कैंसिल हो जाएंगे, मतलब दोनों को आप इन दोनों को सबसे पहले माइनस कर दो, ठीक है। तो चलो इसमें से ये माइनस करें समझने के हिसाब से, तो फोर ए से four A cancel, three B minus two B हो जाएगा, केवल बी बचेगा इस तरीके से, ठीक है। फिर सी में से सी कैंसिल हो जाएगा, राइट हैंड साइड में कितना बचेगा हमारे पास, ठीक है ना, तो जीरो माइनस वन होगा, इसमें से ये माइनस करें, ठीक है ना, तो जीरो माइनस वन होगा, तो इस तरीके से, सही है। फिर इसके बाद हाँ चाहो तो आप इनको लिख सकते हो, इसको वन टू थ्री, ठीक है ना, चाहो तो आपके ऊपर ये बात है, ठीक है। फिर जैसे हम यहाँ पर टू माइनस थ्री कर रहे थे, लिख देना आप, ठीक है ना। फिर इसके बाद सोल्व हो चुके हैं, बी की वैल्यू आ चुकी है, तो बी की वैल्यू आ चुकी है, तो यहाँ से फ्रॉम वन ए की वैल्यू आ जाएगी, ए की माइनस बी, तो मतलब ए की वैल्यू प्लस वन हो जाएगी, कैलकुलेशन है, ठीक है। ए और बी की वैल्यू आ चुकी है, कहीं पर से भी आप सी की वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर ए की वैल्यू पुट कर दो तो फोर इंटू वन फोर हो जाएगा, इसके बाद थ्री बी माइनस थ्री हो जाएगा प्लस का सी, कैलकुलेशन है। तो यहाँ पर वन बचेगा, राइट हैंड साइड में लेकर जाओगे तो आप माइनस वन हो जाएगी, टोटल कैलकुलेशन है। ए बी सी की वैल्यू निकाले, पुट कर देना आप जहाँ पर पुट करनी थी, मतलब जहाँ से लेट किया था, ए बी सी की वैल्यू पुट करो और इसको सारे के इंटीग्रेशन, तो मतलब लास्ट में हमने इंटीग्रेशन किसका सोल्व करना आप, ठीक है ना। तो किस तरीके से ए की वैल्यू कितनी आई, वन आई है, और उसके नीचे जो भी फैक्टर था जेड प्लस वन था, फिर बीच में प्लस का साइन बी, बी की वैल्यू आई हमारे पास माइनस वन आई है, जो भी आपके पास रिजल्ट है, नीचे जेड प्लस टू, फिर इसके बाद सी की वैल्यू और नीचे जेड प्लस टू का होल स्क्वायर, इस इस सारे का इंटीग्रेशन हमने सोल्व करना है, तो इस तरीके से, सही है। तो अब इसके बाद कैलकुलेशन हो जाएगी, तो इसका डिवाइड में लीनियर है, है ना, लीनियर, और लीनियर के लिए डायरेक्ट बताया था लॉग अप्लाई कर देना, तो log of Z plus one हो जाएगा इस तरीके से। फिर ऊपर यहाँ पर फिर से डिवाइड में केवल लीनियर है, लीनियर का मतलब केवल पावर वन होनी चाहिए तब भी लॉग अप्लाई होता है, ठीक है ना।
आप इंटीग्रेशन के बेसिक रूल तो अप्लाई करोगे इस तरीके, log of z plus two, लेकिन ये माइनस वन अलग से है इस तरीके से, सही है। फिर यहाँ पर, यहाँ पर लीनियर नहीं है तो इसका इंटीग्रेशन डायरेक्ट नहीं होगा, ये वही है फॉर्मूला अप्लाई है किस तरीके से, डिवाइड में क्या है, डिवाइड में प्योर क्वाड्रेटिक है, तो ये आपको नजर आना चाहिए किस तरीके का। अब ये आपके ऊपर है, जैसे तो सिंपली यहाँ पर है तो लीनियर ही, पावर अलग है, तो पावर इसके लिए रूल था, यहाँ पर फॉर्मूला इस तरीके से कह सकते हो आपकी सबसे पहले पावर एक्चुअल में ऊपर जाएगी, ठीक है ना, सिंपली समझने के हिसाब से माइनस वन तो ये था, फिर ये ऊपर जाएगी तो पावर माइनस टू होगी। और रूल क्या था कि इंटीग्रेशन का इंटीग्रेशन का पावर रूल क्या था कि पावर में एक जोड़ दो, तो जैसे शुरू में तो z plus two के ऊपर पावर जाएगी तो आपके पास माइनस टू है, इस तरीके से वन जोड़ोगे तो इस तरीके से हो जाए, और नीचे उसी से मतलब पावर से डिवाइड कर दो आप ये वाली इस तरीके से, सही है। बस इसके बाद ठीक है ना, और फिर प्लस का सी आ जाएगा। ये सी कौन सा है, ये, ये वाला सी नहीं है, हाँ चाहो तो आप डी लिख देना कि डी को फिर ब-, बता देना लास्ट लाइन में क्या है, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। तो इस तरीके, लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी कमी है, क्या थी कमी, क्या है, ये बता था कि जेड है जैसे यहाँ पर, तो सिंपली तो ये बता था कि एक्स के पा-, एक्स की पावर से, ठीक है ना, मतलब एक्स के कोफिशिएंट से डिवाइड करना मत बोलना, लेकिन अब इंटीग्रेशन हम-, हमने जैसे जेड की टर्म में करना है तो आप कह देना यहाँ पर जेड के कोफिशिएंट से डिवाइड करना मत बोलना, एक्चुअल में यहाँ पर वन भी है। अब ये तो सिंपल सी बात, यहाँ पर वन से तो कोई अंतर नहीं आएगा, अगर वन की जगह कुछ और होता तो फिर आंसर अलग होता। छोटी छोटी बातें आपको सारी याद रखनी पड़ेंगी, तो इस तरीके से सही है। बस इसके बाद और जो पुट की थी लास्ट में बता था क्या कि पुट मतलब पुट की वाली चीज़ या फिर क्या दो उधार वाली चीज़ है, उधार की चीज़ है वापस करनी पड़ेगी, बात खत्म। तो सिंपली कह दो आप लॉग ऑफ, हाँ यहाँ पर प्रॉपर्टी अप्लाई करना चाहते हो तो कर देना लॉग ऑफ, ठीक है ना, एक्चुअल में तो यहाँ पर होगी नहीं, ठीक है ना, वो डिपेंड करता है, सही है। तो कहने का मतलब जैसे यहाँ पर तो हो जाएगी, मतलब वो डिपेंड करता है आप ये माइनस वन किस तरीके से यूज करना चाहते हो। इस बात का मतलब चलो ये आप माइनस वन को समझ लो, तो जैसे log of a by b चाहो तो, और ये किसके बराबर होता है, log a minus log b, इस तरीके से ये बीच में आप लिख देना, ठीक है, इस तरीके से। तो लॉग ए जैसे ऊपर है जेड प्लस वन और उसको डिवाइड कर दो आप जेड प्लस टू से, इस तरीके से लिखना चाहो तब भी ठीक है आपका आंसर, ठीक है। फिर इसके बाद देख लो ये minus two plus one minus one हो जाएगा, उससे माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। फिर यहाँ पर जेड प्लस टू की पावर माइनस वन नीचे ले आओ, प्लस वन हो जाएगी, इस तरीके से, ठीक है ना। चाहो तो आप ये लिख दो और फिर इस डी को लास्ट में बता देना ये डी क्या है, ठीक है ना, इस तरीके से लिख देना आप। ये नॉर्मली हम सी सिंबल यूज करते हैं इस वजह से, तो डी क्या है, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, तो इस तरीके से, और ये हमारा फाइनल आंसर रहेगा।
केवल न्यूमेरिकल में कैलकुलेशन है। न्यूमेरिकल आसान है, लेंथी क्यों है? देखो अब वही है जिसको मतलब अगर एग्जाम के हिसाब से सोचो तो ये इतना लेंथी थोड़ी ना न्यूमेरिकल, लेकिन ये थोड़े से लेंथी, मतलब ये वीडियो को कह सकते हैं आप इतनी लेंथी क्यों, क्योंकि मेन है न्यूमेरिकल को सोल्व करने की जगह नंबर ऑफ चॉइसेस, कि न्यूमेरिकल को देखते ही आपके दिमाग में क्या-क्या चीज़ें आनी चाहिए, मेन है वो। फिर उसके बाद कोई भी यूज करो, सोल्व करो न्यूमेरिकल को। तो इस तरीके से सही है, मेन वही है, नंबर ऑफ ऑप्शंस की बात आ जाती है लास्ट में। तो इस तरीके से बस आपको बताया पुट और लेट, लेट के लेट में अंतर होता है, ठीक है। पुट का मतलब उधार की चीज़ें वापस करनी पड़ेगी, ठीक है ना। आप वापस मतलब इस तरीके से ये अभी वापस नहीं हुआ था, ठीक है ना। वापस कब होगा, जैसे हमने जेड क्या था, एक्स स्क्वायर को जेड माना था, तो लास्ट में जेड की जगह एक्स स्क्वायर पुट कर देना आप, तो ये फाइनल आंसर हो जाएगा इस तरीके, जहाँ पर भी जेड है। अब है ये सही आंसर। तो इस तरीके से, इसी तरीके से हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे, सही है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। तब तक के लिए thank you.